Other Input Devices, Objectives इस लेसन को करने के बाद आप जान सकेंगे कम्प्यूटर के अंदर आवाज, तस्वीर और विडियो कैसे स्टोर की जाती हैं अब तक हमने कम्प्यूटर को Input देने वाली जिन Input Devices की तफसील देखी उनमें कीबोर्ड और माउस जैसी Input Devices शामिल हैं लेगन आज कल के दौर में जहां हर काम जल्द जल्द और बेतरीन तरीके से करने की ज़रूरत होती है वहां कुछ और Input Devices का होना भी ज़रूरी है कीबोर्ड की मदद से हम कम्प्यूटर को ज़्याद तर Textual Information फराहम करते हैं रोजमर्रा की जिन्दगी में Textual Information के साथ साथ कुछ और किसम की Information जैसे आवाज या तस्वीर भी मेहफूस करने की ज़रूरत पड़ती है आवाज या तस्वीर को स्टोर करने का कॉंसेप्ट नया नहीं है आपको याद होगा कि हम आवाज को Qassets वगेरा पर Record करते हैं और इसके लिए Microphone का इस्तेमाल करते हैं आपको ये सुनकर हैरत होगी कि बिलकुल इसी तरह Computer भी आपकी आवाज Record करने की सहूलत मुहया करता है यानि कम्प्यूटर को हम किसी input device के जरीए आवाज या sound की input दे सकते हैं कम्प्यूटर में भी sound को input करने के लिए microphone का इस्तमाल किया जाता है जैसा कि आप screen पर देख रही है बाजार में मुख्तलिफ किसम के microphone मौजूद है अब आप जो microphone देख रही हैं उसके साथ एक तार है जिसकी ये knob या pin आप computer के साथ लगाते हैं microphone की मदद से हम कोई भी आवाज कम्प्यूटर में input कर सकते हैं कम्प्यूटर पर audio या आवाज store करने के बड़े फवायद है आप computer के अंदर मौजूद audio को बहुत आसानी से process कर सकते हैं आवाज के अलावा आपने देखा होगा कि जब हमें कोई तस्वीर या image की जरूरत होती थी तो हम camera की मदद से तस्वीर उतार कर एक album में महफूज कर लेते थे जिस तरह computer हमें audio या आवाज को महफूज करने की सहूलत मौहिया करता है बिलकुल इसी तरह हम computer के अंदर images या तस्वीरें भी महफूज कर सकते हैं अब आप screen पर एक खास input device देख रहे हैं ये scanner कहलाती है ये एक ऐसे input device है जिसके मदद से हम कोई भी text या image computer को मुंतकिल कर सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम एक कागस को जिसमें कुछ तसावीर बनी हुई हैं और कुछ text लिखा हुआ है इसको scanner में डाल रहे हैं और जब ये input device अपना काम देखा चुकी तो हमें यही page computer की screen पर नज़र आ रहा है यानि scanner के जरिए हम hard copy में माजूद information को computer के अंदर soft copy में तबदील कर सकते हैं कम्प्यूटर में हम आवाज और तस्वीर के इलावा video भी मेंफूज कर सकते हैं इसके लिए जो input devices इस्तमाल होती हैं उनमें webcam, digital camera वगारा शामिल हैं Summary इस lesson में आपने देखा कि mouse और keyboard की अलावा कुछ और input devices हैं जिनमें microphone, scanner और digital camera शामिल हैं microphone के जिरिये आप computer में आवाज input कर सकते हैं इसी तरह तस्वीरे और videos भी computer के अंदर store की जा सकती हैं जान के लिए लगार के राहर की को जार में आवाई आवाज में आवाचा के अंदरावजब क्यों आवाचीर शावाजब क्योंद़। झाल झाल